स्पोर्ट्स तक को सब्स्राइब करना बिल्कुल न भूले आज हमें फेस्बुक इंस्सट्राम और ट्विटर पर ही फॉलो कर सकते हैं और हाँ हाँ आप को भी डाउनलोड करना बिल्कुल मत भोलेगा क्यूंकि वहाँ लेजिंड्स को हरा कर आप जीत सकते हैं दो गुना ही है टी-20 वर्ल्काप के सूपर ट्वेल की यानि कि इस सूपर ट्वेल में आमने सामने होगी वो बड़ी टीम है जिन से उम्मीद की जा रही है इस वर्ल्काप को जीतने की और आज जो पहला मुकाबला है वो है साउथ अफरिका और आस्ट्रेलिया के बीच में अगर दोन अबुदाबी को देखकर लगता है कि आज जमकर रन भी वरस सकते हैं जी बिल्कुल दीपक जिस तरह से पिच है दोनों बैटिंग के लिए काफी अच्छी मानी जाती है अबुदाबी की पिच और लेकिन पेसर्स का भी अच्छा रोल होता है मिडल ओवर्स में देखे तो सफ फ्रिका वहीं जीट कर आ रहा है तो यह सारी चीजें मैंटर करते हैं लेकिन बहुत ही गलत होगा उस्ट्रेलिया को अंडर एस्टिमेट करना नहीं ऑनडर श्रीमेट करें जैसी टीम को कभी किया नहीं जा सकता और यह सब्क्र वेंट दोनों खेलारी उख लिश्ट है क और आपने अगर अभी तक हाउस एड को डाउनलोड नहीं किया आप नहीं है तो आपके लिए तो और बड़ी हाउसर है क्योंकि फर्स्ट गेम फ्री है हाउस एड में इस बार और आपको क्या करना है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ जाकर आप लिंक पे क्लिक की और सीधे आप होम पेज पर पहुंचेंगा और फटा फटा आप को डाउनलोड कीज़ अपनी पहली टीम बनाई है और फर्स्ट गेम फ्री है और उसके बाद तो आप जीते जाएंगे जीते जाएंगे और आपके पास बहुत मोके आएंगे इस वर्ल कप में जीतने के तो स किसको लेना पसंद करेंगे अदीपक मेरी प्लेंग 11 में तो ग्लेन मैक्सफिल पक्का है जिस तरह से उनका प्रदर्शन IPL में रहा है रोयल चालेंजर बैंगलोर के लिए तो मुझे लगता है वो इस वोल्ल कप में भी दमाल मचाने वाले हैं कप्तान रहेंगे मेरी टीम क कि टीम के कपतान रहेंगे ग्लैन में जी बिलकुल और कुंतिन दिकॉक मैं अपनी टीम का वाइस कैप्टन विकेट कीपर कुंतिन दिकॉक को रखोंगे और बाकी मेरी प्लेयर रहेंगे डेविड वर्नर आप बिलकु शॉक्ट रहेंगे कि मैं डेविड वर्नर को रहेंग अब यह देखना जरूरी है कि मार्कस टॉनर्स को मैं अल्राउंडर लेके जा रहे हैं और भी बोलिंग करें नहीं करेंगे इस पर क्वेश्चिन मार्क है जिस तरह से उनको इंपल में इंजिरी हुई एंड्रिक नॉकिय को मैं अपनी टीम में जगा दी है जिस तरह मैंने बत अब देखिए यह एंकी टीम है लेकिन मेरे हिसाब से जो मैं अपनी टीम बनाऊंगा उसमें मैं कुंटन डीकॉक को मैं लूंगा ही क्योंकि एक विगेट कीपर मिरको विकल्प चाहिए तो कुंटन डीकॉक का जाएंगो और टीटवन टीम में वह हमेचाहीं कहते हैं इसके इस तरीके के बेस्ट स्पिनर है वो और उसके अलागा रबाला और एंड्रिक नौकिया हमने देखा कि दिल्ली गाइपिटल्स के लिए किस तरीके से इन्हों ने प्रतरशिन किया और यहां पर उन्हें अनुभव है गेंद बाजी करने का वह पिछले महीने यहां पर ही गे कर रहे हैं थोड़ा वक्त लगेगा उनको एड्जर्ट होने में और स्टेव स्मिथ में अपने टीम मेलेना पसंद करूंगा ग्लैन मैक्सवल मेरी टीम में हो सकते हैं और एडम जंपा भी एक अच्छी पसंद रहेंगे जॉश हेजल वुड भी एक अच्छा वेकल्प हो सक आपके अरों फिंच विफल हो गए तो आके उन्होंने कुछ रन बनाए तो यह तो बात की हमने पहले मुकाबले की और यह मुकाबला था साउथ आफ्रिका वर्सिस ऑस्टेलिया के बीच में और यह मुकाबला बड़ा इंट्रेस्टिक रहने वाला है लेकिन इससे इंट्र करना चाहेगा इंगलेंड तीपक 2016 की बात कि हमने चीजे बहुत बदल चुकिया है बन स्टोक्स नहीं है जोफरा आर्चन इस टीम का हिसा बहुत सारी डायनेमिक्स बदले हैं इंगलेंड टीम के और वेस्ट इंडीस का भी देखा जाए तो अभी जिस तरह से वाम-अप ग कि विजेता है और 2016 वर्लकुप का माइंड में रहेगा तो आपकी टीम कौन कौन सी होगी बता है मुझे नहीं लगता वैसे कि चाल साल पुराना कुछ में रहेगा क्योंकि जो इंगलेंड के टीम आप बस कह सकते हो एक रिकॉर्ड की यार पास्ट में जो हुआ वो तो सफिर इंग-्या और मारने लगते और फिर वो रुखते नहीं है वो मारते ही जाते हैं तो एंगलेंड की टीम मुझे लगता है कि भले ही जौफरा पास्तान और वैस्ट इनीस नियुप नहीं बंदा लगता है कि थोड़ेंड क reflect 2005-間 कि से मैंग अगर मैं इंग्लाइंड की टीम चुनूंगा ना तुम्हें जैसन रॉय को और जॉस बटलर को जरूर लूंगा अपनी टीम में और जॉस बटलर तो लाजमी है विकेट कीपर होंगे ही मेरी टीम के जैसन रॉय और वह आकर मतलब जिस तरीके से पावर हिटिंग करते हैं पहल क्या करते हैं क्योंकि यह खिलाडी जिस दिन खेलता है ना तो उस दिन फिर यही खेलता है वागे सब ताली अजाते हैं तो जैसन रॉय मेरी टीम में होगा और जॉस बटलर को मैं पने टीम में ज़रूर लूंगा इसके अलावा मोही नली मोही नली आई-पैल में खेले है और उस दिन आपको याद होगा जो इंडिया के खिलब वाम अप मैच था उसमें आकर उने अच्छे रन बनाए तेजी से रन बनाए तो मोई नली मैं ले सकता हूँ इसके अलावा मैं आदिल रशीद क्योंकि यहां पर एक लाग स्पिनर इंपॉर्टेंट मुमिका रहेगी उ मै sprit क्रिस गेल को देखना जाऊँगा कि कृस के बार्ट्न करते हैं रिस तो वेसुन करार रखनार Habac Wars कि ऐसा खिलावार हिए ना मैच बनाकर चला जाएगा तो Chris Gale होंगे, एविन मेर्स ये मेरी टीम में हो सकते हैं और इसके लावा है है अंदरे रसल मैं श्राइद आज नालू लेकिन मुझे लगता भी है कि अंदरे रसल अब देखना होगा कि उनके उपर क्या रहता है को कि इंजरी से आए हैं और पोलाड आप ले सकते हैं अपनी टीम के इवन पोलाड को तो आप कप्तान भी उना सकते हैं आप मैं पूछने अलीति आपके कप्तान उन रहेंगे तो इसके अलावा मैं अगर बॉलर्स में देखू तो ओबिड मैकॉय इनका परफॉर्मेंस हाल फिलाल बहुत अच्छा रहा है तो अबिड मैकॉय ले सकते हैं रॉस्टन चेज इवन इस खिलाडी ने रन बनाए थे जो अफगानिस्तान के खिलाव तो यह कुछ इसी परकार के टीम रहेगी और मैं आगर आपको पताओं कि वेस्ट इडिस वाले टीम में किसे कपतान बनाऊंगा और कपतान तो मैं जसन रॉय को कपतान बना लूँगा क्योंकि दुबई में यह मुकाबला होना है और वहां पर रन बनने को उमीर हो और उसके अलावा अगर मैं वेस्ट इंडिस की तरफ से देखूं तो मैं वाइस चाहे वो राजिस्तान रोयल्स के लिए उन्होंने प्रदर्शन किया या CPL में उनका प्रदर्शन है रॉस्टन चेज उनका भी CPL में काफी अच्छा प्रदर्शन रहा है वो अलग था लेकिन मुझे लगता है यह दो बलिबाज है वो काफी अच्छा ओपनिंग दे हैं और मेरे उपकाप्तान जो रहेंगे बटलर रहेंगे और ब्रावो को मैं अपनी टीम में जरूर देखती हूं एक अल राउंडर है बिल्कुल ब्रावो बहुत बढ़िया विकाल पर रहेंगे और इनको ले सकते हैं जी ब्रावो को लेंगे हाँ आपने बताया कि आंदर मेरे ठीम का हिसा रहेंगे लिव इक स्टोन कभी सेम प्वेस्चिन रहेंगे स्टीन का निवीं लेगा कि क्या रंक मार्गन निवेट मैप बता दिया था कि ऑल फूली एं तो मुझे लगता है लिविंग स्टोन मेरे टीम का हिसा रहेंगे और बालर मैं देख जा य तो इंग्लेंट के लिए और मोहीन अली मैंने आपको बता दिया वोक्स रहेंगे मार्क वुड रहेंगे और ये मेरी टीम का हिसा रहेंगे पिल्कुल टीम में दोनों ही काफी बढ़िया हैं और जो साउथ अफ्रिक ऑस्टेलिया वाला मुकापला है उसमें भी तोनों टीम दंद आईए क्योंकि रिकॉर्ट्स भी काई बार देखने जरूरी होते हैं तो दोनों चीज को बैलेंस मनाईए और अपनी टीम चुनिए और पहला गेम अगर खेल रहे हैं तो आपके लिए पहला गेम तो फ्री है तो ज्यादा सोच वेचार करने के ज़रूरत नहीं है हाउज ड आपको डाउनलोड कीजिए अपने टीम बनाईए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको क्या लगता है कि आज दोनों जो मुकाबले होंगे उसमें कौन से टीम जीच सकती है मतलब मुकाबला जीच सकती है और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को डाउनलोड करना बिलकुल मत भोलेगा क्योंकि वहां लेजिंस को हरा कर आप जीच सकते हैं तो गुना कैश